नमस्कार दोस्तों UPVC Windows Training Series में आज हम आपको sliding door size के बारे में बताएंगे sliding door size जो होता है ना दोस्तों यह आपके 3 track या 2 track में जो door level की height होता है उसका पल्ला है तो उसमें जो आपका ऐसे move करता है यह पल्ला है तो इसको sliding door size क्यों बोलते हैं क्योंकि यह जितना door को मजबूती चाहिए उतना बड़ा होता है जैसे window आपकी 7 by 7 feet से छोटी है तो आप उसमें इतना बड़ा नहीं लगाएंगे तो यह हमारी profile में जो हम use करते हैं उसमें इसको 85 mm TC60-5 door size कहते हैं पर आप लोग जिस भी profile में काम करेंगे उसमें आपको एक door size जरूर मिलेगा और sliding door size आपको समझने के लिए यह करना पड़ेगा कि जैसे door होता है आपका 7 feet and above तो उसके लिए हमारी profile में यह 85 mm है और इसके properties जब हम देखते हैं और यही चीज आप लोग जो profile use कर रहे होंगे उसके लिए apply कर सकते हैं तो यह video सिर्फ हमारी profile usage के लिए नहीं आप कोई भी profile कर रहे हो आपको पूरा idea देगा कि door size क्या होता है उसकी properties क्या कैसे होती है तो जैसे हम अपनी specification में जब इसको देखते हैं यहां पर देखिए यह दे रहा है यह 85 mm दे रहा है एक side का आपका 85 mm है opposite side वाला यह चोटा वा 85 है और बीच का तो 42 होता है हर एक size का हर एक पल्लों का बरावर होता है मतलब 1,2,3 जब हम बोलते हैं तीन type के size होते हैं छोटी window के लिए medium के लिए और फिर door size तो तीनों का 42 होगा और यह आपका 85 है इसमें और इसको हमारी profile में TC60-5 बोलते हैं और इसका weight जो होता है 1.244 kg पर मीटर और एक bag में 4 पीसे होते हैं तो अब हम जैसे बात करते हैं इसकी कि जब हम inventory management करते हैं तो inventory management के लिए आपको क्या numbers लेने हैं तो जैसे हमारी profile का आप example ले लिए तो जैसे यह इसके bag आए वे हैं अगर आप देखें तो यह TC60-5 के bag है ना TC60-5 और bag में एक की length लिख यह 5.84 है और 5.84 और एक unit weight लिखका है 7.27 तो यह कैसे आया और inventory management में आप कैसे निकालेंगे यह kg यह हम बताते हैं जैसे कि आपने यहां पर देखा था यह 1.244 kg पर मीटर था और अगर हम यह कटे वे पीस को दे हैं तो देखें मैंने इसमें roller भी heavy लगा है क्योंकि यह door के आपके glass पर रहेगा कि कितने कितना glass का weight आ रहा है 12 mm का glass है या फिर 6 mm toughened glass है तो उसके base पर आपके roller लगेंगे और यह door size में ही आपका काम आएगा क्योंकि इस side से 85 था और इस side से 69 था यहां पर यह 42 था तो यह तो हमारी profile के लिए आपको use करने के लिए हो गया यह 42 है और य 85 है और इस side से 69 है तो जब हम देखते हैं कि inventory management के लिए आपको क्या लेना है तो आपने देखा यह 1.244 kg per meter आया था तो आपने 1.244 को क्योंकि 5.85 की एक unit होती है एक piece एक छड़ जो है वो 20 feet के आसपास की होती है और 5.85 meter तो 5.85 into 1.244 यह आया 7.27 kg जो कि आपने वहां पर द लिखा था जो आपके piece पड़ा था उसमें जो bag पड़ा था उसमें लिखा था कि एक unit की weight इतनी है और एक bag में 4 piece है तो 7.27 into 4 करेंगे तो 29.1 kg आएगा तो अगर आपको bag का weight निकालना है तो यह वाले formula से निकालेंगे सेम चीज आप अपनी profile के लिए भी use कर सकते हैं क्योंक bag होंगे और तरीका यह हो का निकालने का inventory management के लिए यह number 29.10 kg bag का और एक unit का 7.27 kg मतलब एक piece का और इससे जब हम window का weight निकालने वाली बात करते हैं जो कि हमारा YouTube video भी है कि how to calculate UPVC window weight उसमें आपको GI जो इसमें लगती है वो 0.7959 है यह 1.2 mm वाली GI है तो इसका running weight हो जाएगा 1.959 kg पर मीटर एक मीटर में 1.95 kg एक दिसमलब नौपांच केजी तो इसमें हमने यह cover किया क्योंकि जब भी हम आपको अभी glass का size निकालना बता रहे हैं या फिर हम आपको size का size निकालना बता रहे हैं तो वो सारे के सारे sizes में हम ऐसे उठाते हैं कि 85 mm वाला का आप ऐसे नि तो आप बाकी चीज़ें भी कर पाएंगे जैसे कि inventory management हो गया और quotation हो गया और आप ये videos relate कर पाएंगे और अगर कोई और profile भी आप use करते हैं तो इसी तरह की चीज़ें होंगी किसी भी profile में UPVC Windows की किसी भी profile में बाकी आपके कोई questions होंगे तो दोस्तों please comment कीजिए दोस्तों